हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Jharkhand Education में। Computer Science Class 12 का चैप्टर नंबर 2 हमारा चल रहा है, Object Oriented Prograaming, और Object Oriented Prograaming का ये हमारा सेकंड लेक्चर है। बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज कर रहे हैं कि ये कौन सा चैप्टर है, तो आपको फिर से याद दिला दूं, ये आपका Class 12 का C plus plus unit का सेकंड चैप्टर है, Object Oriented Prograaming। आज का टॉपिक है हमारा व्हाट इज Polymorphism। Polymorphism क्या है? Polymorphism के बारे में सिंपली यहाँ पर कहा गया है कि polymorphism refers to the ability to take more than one form. Polymorphism उस एबिलिटी को कहते हैं, उस क्षमता को कहते हैं जिसमें एक से ज्यादा फॉर्म यानी कि रूप लेने की क्षमता हो। ठीक है, एक से ज्यादा रूप लेने की क्षमता को हम लोग क्या कह सकते हैं, क्या कहेंगे हम लोग, Polymorphism कहेंगे। It allows an operation to exhibit different behaviour. ये अलाउ करता है एक ऑपरेशन को कि ये ऑपरेशन जो है वो डिफरेंट बिहेवियर शो करे। ठीक है, कोई ऑपरेशन हो रहा है और वो ऑपरेशन जो है वो डिफरेंट बिहेवियर शो करे। कब डिफरेंट बिहेवियर शो करे? और डिफरेंट टाइम्स, अलग-अलग समय पर। कोई ऑपरेशन हो रहा है वो अलग-अलग समय पर डिफरेंट बिहेवियर क्या कर रहा है, शो कर रहा है। और डिफरेंट बिहेवियर शो करने के पीछे एक कारण है आपका depending upon the type of data used in the operation. उस ऑपरेशन में किस प्रकार का डेटा इस्तेमाल हो रहा है उसके आधार पर ये अलग-अलग समय पर ये अलग-अलग बिहेवियर शो करे। इस कैपेबिलिटी को, इस एबिलिटी को हम लोग Polymorphism कहते हैं। ये जो आपको यहाँ पर तीन लाइन में Polymorphism का डेफिनेशन बताया गया है, इसको समझने के लिए हम लोग एक एग्जाम्पल को यहाँ पर देखते हैं। इस एग्जाम्पल से आप शायद बेहतर तरीके से समझ पाएंगे यहाँ पर आखिर यहाँ तीन लाइन में कहा क्या गया है। Example, the addition of two number would generate their sum. अगर आप दो नंबर का एडिशन करते हैं, फॉर एग्जाम्पल 6 प्लस 2, तो आपको क्या मिलता है, आपको जनरेट होता है उसका सम यानी 8। बट लेकिन the addition of two string would generate a third string by concatenation. लेकिन अगर जोड़ना है आपको दो स्ट्रिंग, जैसे कि राम, ये एक स्ट्रिंग है और यहाँ पर एक है मोहन, ये एक दूसरा स्ट्रिंग है। तो यहाँ पर ये जो प्लस आपका ऑपरेटर है ये डिफरेंट ऑपरेशन करेगा। क्या? राम और मोहन को एक साथ यहाँ पर मिला करके एक तीसरा स्ट्रिंग बना देगा, यानी दो स्ट्रिंग को ये जोड़ करके एक तीसरा स्ट्रिंग बना दे रहा है जो इन दोनों का मेल से बना है।
अब यहाँ पर अगर आपसे कहा जाए कि यहाँ जो प्लस ऑपरेशन हो रहा है और ऊपर जो ये प्लस ऑपरेशन हो रहा है, क्या दोनों सेम काम कर रहा है, क्या दोनों बिहेवियर का दोनों का सेम है? नहीं, यहाँ पर ये अर्थमेटिकली दो नंबर को जोड़ने का काम कर रहा है, जबकि नीचे में यहाँ पर जो आपका ये ऑपरेशन है ये जोड़ने का काम कर रहा है, लेकिन इसके जोड़ने के काम को हम लोग कॉन्केटेनेशन कहेंगे कि यहाँ पर इसने राम और मोहन दो स्ट्रिंग को कॉन्केटिनेट करके एक तीसरा स्ट्रिंग बनाया, जबकि यहाँ पर सिक्स और टू यहाँ कॉन्केटिनेट नहीं हो रहा है, यहाँ अर्थमेटिकली जो है ये जोड़ा गया है। तो आप देखिए कि एक बार आपने डेटा के रूप में इंटीजर वैल्यू दिया तो इसने डिफरेंट बिहेवियर शो किया, अर्थमेटिकली सिक्स और टू को जोड़ा, लेकिन किसी दूसरे टाइम में, किसी अन्य समय में हम लोगों ने डेटा बदल दिया, हमने डेटा के रूप में इंटीजर ना दे करके हमने डेटा के रूप में स्ट्रिंग दिया, तो यहाँ पर इस प्लस ने अपना एक डिफरेंट बिहेवियर दिखाया। ठीक है, तो यहाँ पर जो प्लस है, ये जो प्लस ऑपरेटर है, इसने दो अलग-अलग समय पर अलग-अलग बिहेवियर शो किया। एक जगह पर वो एडिशन का काम कर रहा है, अर्थमेटिक एडिशन का काम कर रहा है, और एक जगह वो क्या काम कर रहा है, एक जगह वो काम कर रहा है, उसको हम लोग कह रहे हैं कॉन्केटेनेशन। ठीक है, क्या कह रहे हैं, कॉन्केटेनेशन। तो यहाँ पर ये जो प्लस ऑपरेटर है, ये आपने देखा कि दो डिफरेंट बिहेवियर दिखा रहा है अलग-अलग डेटा के चलते। तो यहाँ पर ये जो आप कहेंगे कि ये जो एबिलिटी है प्लस का, इसको कहेंगे हम लोग Poymorphism. आगे देखते हैं, हेयर ऑपरेटर इज ओवरलोडेड। ठीक है, यहाँ पर ऑपरेटर ओवरलोड हुआ है, यानी इसने एक डिफरेंट काम किया है। It means operator overloading is polymorphism. Operator overloading, यहाँ ऑपरेटर ने डिफरेंट समय पर डिफरेंट काम किया है, तो इसको हम लोग कहेंगे ऑपरेटर ओवरलोडिंग। और ऑपरेटर ओवरलोडिंग किसका एग्जाम्पल हो गया, ऑपरेटर ओवरलोडिंग Poymorphism का एग्जाम्पल हो गया। हालाँकि आपका सिलेबस में ऑपरेटर ओवरलोडिंग पढ़ना नहीं है, आपके जैक के सिलेबस में ऑपरेटर ओवरलोडिंग नहीं पढ़ना है, ना तो आपके बुक में है। आपके बुक में जो चीजें पढ़नी है वो है फंक्शन ओवरलोडिंग, ठीक है, और वर्चुअल फंक्शन, ये दो चीजें पढ़नी है जो मैं यहाँ पर आपको आगे बता रहा हूँ। C plus plus implements polymorphism through function overloading, operator overloading and virtual function. C plus plus में Poymorphism किसके थ्रू है ना, किसके थ्रू Poymorphism C plus plus में इंप्लीमेंट हो रहा है, तो आप कहेंगे कि C plus plus में जो फंक्शन ओवरलोडिंग होता है या ऑपरेटर ओवरलोडिंग होता है या वर्चुअल फंक्शन होता है, यही तो है Poymorphism. नेक्स्ट हमारा एडवांटेजेस ऑफ OOP. इसका आंसर आप अपने बुक के अनुसार भी लिख सकते हैं, इसके बहुत सारे एडवांटेजेस हो सकते हैं, लिखने का अलग-अलग तरीका हो सकता है। यहाँ पर देखिए मैंने सिंपल वर्ड का इस्तेमाल किया है। OOPs का जो एडवांटेज है, पहला एडवांटेज ये बताया जा रहा है कि productivity of software development increased. अगर आप Object Oriented Prograaming का इस्तेमाल करते हैं तो जो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट होता है उसका प्रोडक्टिविटी जो हो जाएगा वो बढ़ जाएगा, ठीक है, यानी तेजी से सॉफ्टवेयर डेवलप होने लगेंगे। सॉफ्टवेयर मेंटेनेंस इंप्रूव्ड, सॉफ्टवेयर का समय समय पर मेंटेनेंस करना पड़ता है तो ये मेंटेनेंस जो है ये इंप्रूव हो जाता है अगर आप Object Oriented Prograaming का इस्तेमाल किए हुए हैं उस सॉफ्टवेयर को बनाने में। क्विकर इंप्रूवमेंट, यानी आप जल्दी से इंप्रूवमेंट कर सकते हैं। आपने कोई सॉफ्टवेयर बनाया, ठीक है, Object Oriented Prograaming concept का इस्तेमाल करते हुए, तो उसमें किसी प्रकार का कोई मॉडिफिकेशन करना है या उसमें कोई इंप्रूवमेंट करना है तो वो आप जल्दी कर सकते हैं। कॉस्ट ऑफ डेवलपमेंट लोअर्ड, आप जो सॉफ्टवेयर डेवलप करेंगे उस कंसेप्ट को इस्तेमाल करते हुए तो उसको डेवलप करने में जो कॉस्ट होगा वो कॉस्ट आपको कम लागत लगेगा। गुड क्वालिटी सॉफ्टवेयर, आपका जो सॉफ्टवेयर बनेगा OOP को इस्तेमाल करते हुए उस सॉफ्टवेयर का जो क्वालिटी होगा वो बेहतर होगा, वो ज्यादा सिक्योर होगा। तो ये था एडवांटेजेस OOPs का। नेक्स्ट टॉपिक Encapsulation. Encapsulation के बारे में सिंपली यहाँ पर कहा गया है कि the wrapping up of data and function into a single unit called class is known as encapsulation. Data और फंक्शन को आप रैप करते हैं यानी कंबाइन करते हैं और कंबाइन करके एक सिंगल यूनिट बनाते हैं जिसको कहते हैं क्लास, ठीक है। डेटा और फंक्शन को कंबाइन करके आप एक यूनिट बनाते हैं जिस यूनिट को कहते हैं क्लास। ये जो काम आप करते हैं ना डेटा और फंक्शन को कंबाइन करने का और कंबाइन करके एक सिंगल यूनिट बनाने का, इस काम को क्या कहते हैं? इस काम को Encapsulation कहते हैं। यहाँ पर एक डायग्राम देखिए, यहाँ पर लिखा गया है Encapsulation in C plus plus. यहाँ पर जो मेथड लिखा है ये मेथड का मतलब फंक्शन, ठीक है, सी प्लस प्लस में फंक्शन या उसको हम मेथड बोलते हैं। और यहाँ जो वेरिएबल लिखा गया है दैट इज कॉल्ड डेटा। तो आप डेटा और फंक्शंस को मिला करके आपने क्या बनाया, आपने क्लास नाम का एक यूनिट बनाया, ठीक है। तो ये जो काम हुआ ना ग्रुप करने का या कंबाइन करने का, इसी को ही हम लोग क्या कहते हैं, इसी को हम लोग Encapsulation कहते हैं। व्हाट इज Data Hiding या Information Hiding? Data Hiding या Information Hiding क्या होता है उसको समझते हैं। इसको समझने के लिए हो सकता है कि आज के क्लास में आपको इसके बारे में 50% बातें समझ में आए, क्योंकि बाकी 50% बात को समझने के लिए आपको आगे का चैप्टर पढ़ना पड़ेगा, क्लास एंड ऑब्जेक्ट। जब वहां पर आप क्लास एंड ऑब्जेक्ट जाकर के पढ़ेंगे तब जाकर के ये Data Hiding आपको 100% समझ में आएगा। फिलहाल कोशिश करूंगा कि आप लोगों को समझ में आ जाए।
देखिए, Data Hiding के बारे में कहा जाता है, हाइडिंग का मतलब तो जैसा आप जानते हैं छुपाना होता है, ठीक है। Data Hiding मतलब डेटा को छुपाना। तो Data Hiding के बारे में कहा गया है कि often known as information hiding, ठीक है। Data Hiding को हम लोग Information Hiding के नाम से भी जानते हैं इन टेक्निकल लैंग्वेज, है ना, टेक्निकल लैंग्वेज में, लैंग्वेज में। Is an intrinsic object oriented programming mechanism. ये एक Object Oriented Programming का एक मैकेनिज्म है, एक फीचर है, क्या? Data Hiding, ठीक है। Data Hiding या Information Hiding object oriented programming का एक मैकेनिज्म है that hides internal object characteristics from the end user. जो क्या करता है कि जो ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट का जो इंटरनल कैरेक्टरिस्टिक्स है, है ना, that hides internal object characteristics, object के जो इंटरनल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उसको क्या करता है, वो एंड यूजर से हाइड करता है, ठीक है, किसी को दिखने नहीं देगा, ठीक है। यहाँ पर दिखने का मतलब थोड़ा सा डिफरेंट भी है, आगे समझाएँगे। The goal of data hiding is to protect data. Data hiding का गोल क्या है, इसका लक्ष्य क्या है, क्यों Data Hiding करते हैं? ताकि आप डेटा को सुरक्षित कर सकें, डेटा को प्रोटेक्ट कर सकें विद इन अ क्लास, अपने क्लास के अंदर, फ्रॉम अनवांटेड एक्सेस, ताकि कोई उसको एक्सेस ना कर सके, अनवांटेड एक्सेस, है ना, and to prevent unneeded, unneeded intrusion from the outside the class, ठीक है। देखिए यहाँ पर Data Hiding का मतलब ये होता है कि कुछ चीजें आपको, है ना, ऑब्जेक्ट का कुछ चीजें आपको छुपा करके रखनी है ताकि कोई बाहरी उस डेटा को चेंज ना कर सके, उसी में किसी प्रकार का बदलाव ना कर सके, ठीक है। तो इसके लिए डेटा को क्या करना पड़ता है, डेटा को हाइड करना पड़ता है। और डेटा को हाइड करने के लिए प्रोग्रामिंग में कुछ चीजें हैं जो आप यहाँ पर समझेंगे। A class group its member data and function. Class जो होता है वो अपने मेंबर को, मेंबर को मतलब डेटा और फंक्शन को, क्लास जो होता है वो अपने मेंबर यानी डेटा और फंक्शन को ग्रुप करता है यानी बांटता है तीन सेक्शन में, प्राइवेट, प्रोटेक्टेड एंड पब्लिक, ठीक है। क्लास जो है अपने मेंबर को तीन भागों में बांटता है, प्राइवेट, प्रोटेक्टेड और पब्लिक में। The private and protected member remains hidden from the outside world. जो प्राइवेट और प्रोटेक्टेड मेंबर होते हैं वो बाहरी दुनिया से क्या होता है, छुपा हुआ होता है। The data is not accessible to the outside world. कोई बाहरी उस डेटा को एक्सेस यानी इस्तेमाल नहीं कर सकता है। And only those function which are wrapped in the class access it. उसको कौन यूज कर सकता है, तो आप जिस क्लास में, है ना, जिस क्लास में वो फंक्शन है और जिस क्लास में वो डेटा है, तो उसी क्लास के फंक्शन के द्वारा ही आप उस डेटा को क्या कर सकते हैं, उस डेटा को आप एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसको हम लोग समराइज कर दें, बताया गया है Data Hiding जो है, जिसको कि हम लोग Information Hiding भी कहते हैं, टेक्निकल लैंग्वेज में। और ये एक Object Oriented Prograaming का एक मैकेनिज्म होता है जो क्या करता है, हाइड करता है ऑब्जेक्ट का इंटरनल कैरेक्टरिस्टिक्स को, ठीक है, किससे, एंड यूजर से, बाहरी लोगों से। जो गोल होता है Data Hiding का वो होता है डेटा को प्रोटेक्ट करना, कि डेटा हमारा सुरक्षित रहे, ठीक है, क्लास के अंदर, ताकि कोई अनवांटेड एक्सेस है ना, मतलब किसी को परमिशन ना हो वो आकर के मेरे डेटा को एक्सेस करने लगे, इससे हम सुरक्षित रखें, ठीक है, ये होता है आपका। इसके अलावा ये बताया गया कि जब आप क्लास का प्रोग्राम करेंगे आगे चल करके तो आप जानेंगे कि क्लास जो होता है, क्लास में जो मेंबर होते हैं उसको तीन भागों में बांटा जाता है, प्राइवेट में, प्रोटेक्टेड में और पब्लिक में। जो प्राइवेट और प्रोटेक्टेड मेंबर होते हैं वो हिडन होते हैं आउटसाइड वर्ल्ड, बाहरी दुनिया से छुपा होता है, ठीक है। The data is not accessible to the outside world, उस जो भी डेटा हमारा प्राइवेट और प्रोटेक्टेड डेटा होगा वो आउटसाइड वर्ल्ड उसको कोई यूज नहीं कर सकता है, के, केवल कैसे यूज हो सकता है, वो यूज हो सकता है उसी क्लास के फंक्शन के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा सा प्रोग्रामिंग के बारे में बात आ रहा है और ये बात आप तब समझ पाएंगे जब आप क्लास एंड ऑब्जेक्ट पढ़ेंगे। Data Hiding और Information Hiding को समझाने के लिए चलिए छोटा सा एक एग्जांपल यहाँ पर ले लेते हैं। मान लीजिए कि ह्यूमन, मान लीजिए कि ह्यूमन, ह्यूमन क्या है, ह्यूमन एक क्लास है। उसके बाद ह्यूमन एक क्लास है तो आप जानते हो क्लास दो चीज से मिलके बनता है, किससे किससे, एक बनता है डेटा से, ठीक है, और दूसरा किससे, दूसरा फंक्शन से, ठीक है। मान लीजिए डेटा के रूप में क्या है, तो हम लोग यहाँ पर कह रहे हैं नोज यानी नाक, इंसान का नाक, ठीक है, ईयर, ठीक है, इसके अलावा आप आई, ठीक है, इसके अलावा मैंने लिख दिया लीवर, ठीक है, इसके अलावा अगर हम लोग यहाँ पर लीवर के अलावा और भी हम लोग लिख सकते हैं, मान लीजिए किडनी लिख दिए ये। अब फंक्शनैलिटी देखिए, फंक्शनैलिटी क्या है कि ह्यूमन एक क्लास है, ह्यूमन क्या क्या फंक्शन करता है, वो सांस लेता है, ठीक है, वो सुनता है, सुनने का काम करता है, ठीक है, वो सुनने का काम करता है, वो सांस लेता है। उसके अलावा वो देखने का काम करता है, ठीक है, और भी चीजें हैं, ठीक है, और भी चीजें हैं। अब एक एग्जांपल से समझ लीजिए कि इसमें से कुछ डेटा ऐसा है जो कि डायरेक्टली एक्सेसिबल है, जिसको आप देख सकते हो। नोज आप देख सकते हो इंसान का, ईयर आप देख सकते हो इंसान का, आई आप देख सकते हो इंसान का, ये क्या कहलाएंगे, ये पब्लिक कहलाएंगे, ठीक है, ये पब्लिक है। लेकिन जो लीवर है, किडनी है, ये शरीर के भीतर है, that is these are private parts. अब देखिए फंक्शन, जैसे कहा गया था ना कि ये जो क्लास है वो डेटा और फंक्शन से मिलकर बनता है, तो देखिए नोज का संबंध सांस लेने से है, ईयर का संबंध सुनने से है, आई का संबंध किससे है, देखने से है, ठीक है। तो इस प्रकार से अगर आप यहाँ पर देखें तो चीजें यहाँ पर जो है किस तरीके से व्यवस्थित है, तो कुछ डेटा आपका पब्लिक है, कुछ डेटा आपका क्या है, कुछ डेटा आपका यहाँ पर प्राइवेट है। प्राइवेट डेटा है वो सुरक्षित है, ठीक है, लेकिन जो पब्लिक डेटा है वो उतना सुरक्षित नहीं है, ठीक है, आपको देख करके लग रहा है। तो सिक्योरिटी के लिए, डेटा को सिक्योरिटी के लिए हम लोग क्या करते हैं, क्लास के कुछ मेंबर को हम लोग प्राइवेट और प्रोटेक्टेड रखते हैं। एक और एग्जांपल ले लेते हैं। मान लीजिए कि पर्सन जो है, पर्सन जो है एक, पर्सन जो है एक क्लास है, पर्सन जो है एक क्लास है। अब पर्सन का क्या-क्या हो सकता है, पर्सन का नेम हो सकता है, ठीक है, उसका जो है आई का कलर हो सकता है, ठीक है, नेम हो सकता है, उसका आई का कलर हो सकता है, उसका एज हो सकता है, ठीक है। ये इसको क्या कहेंगे, इसको कहेंगे कि दीज आर डेटा, ये सभी क्या है, ये सब डेटा है। अब वो पर्सन क्या-क्या कर सकता है, वो पर्सन जो है वो टॉक कर सकता है, बात कर सकता है, ठीक है, वो सुन सकता है, लिसन सुन सकता है, ठीक है, ये सब कर सकता है और भी चीजें कर सकता है। पर्सन के बारे में अगर हम बोले कि पर्सन का आई का कलर, ये क्या आप देख के बता सकते हो? बिल्कुल देख के बता सकते हो, आपके सामने खड़ा है तो देख के बता सकते हो कि पर्सन का आई का कलर क्या है। This is public data. लेकिन अगर हम ये बोले कि उसका उम्र क्या देख के बताया जा सकता है, कोई अनजान आदमी आपके सामने खड़ा है, क्या आप बता सकते हैं उसका एज? नहीं बता सकते। दिस इज प्राइवेट डेटा, जिसको बाहरी दुनिया डायरेक्टली एक्सेस नहीं कर सकता, दैट इज प्राइवेट। अब कोई अनजान आदमी खड़ा है, क्या उसको देख के कह सकते हैं कि उसका नाम क्या है? नहीं। This is also a private data. अब ये प्राइवेट डेटा जो है, ये डेटा मुझको चाहिए, मान लीजिए बाहरी दुनिया से है ना, बाहरी दुनिया वाला, उससे वो उसका नाम और उम्र जानना चाहता है, तो अभी क्या बताए थे, अभी ये बताए थे उस क्लास के अंदर कोई ना कोई फंक्शन होगा, उस फंक्शन के माध्यम से ही हम नाम और उम्र, है ना, उस फंक्शन के माध्यम से ही हम प्राइवेट डेटा को क्या कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। तो जैसे मैंने क्या किया, ये आस्क नाम का फंक्शन लगाया, आस्क मतलब पूछना, ठीक है, हमने इस फंक्शन का इस्तेमाल किया, पूछा नाम बताओ, तो नाम मिला आपको, ठीक है। फिर हमने आस्क फंक्शन लगा के पूछा उम्र बताओ, तो अगले ने उम्र बताया। अब सोच लो कि कोई इंसान सामने खड़ा है, आप भी उसके सामने खड़े हो जाइए और खड़े रहिए और सोचिए देख करके, उसको देखते देखते उसका नाम जान लेंगे, देखते देखते उसको उम्र जान लेंगे, ये होगा? बिल्कुल नहीं होगा। जब तक आप उससे पूछेंगे नहीं तब तक जो है, है ना, तब तक जो है आपको उसका नाम उम्र मालूम नहीं होगा। और पूछना क्या है, पूछना एक फंक्शन है। तो आप ये सीखें कि जो प्राइवेट जो डेटा होता है, प्राइवेट डेटा को एक्सेस करने के लिए हमको क्या लगाना पड़ता है, हमको फंक्शन लगाना पड़ता है। तो यहाँ पर एक सिक्योरिटी हो गया ना कि अगर आपको ये फंक्शन नहीं मालूम है, ठीक है, अगर आपको ये फंक्शन नहीं मालूम है तो कभी भी उसका नाम और एज नहीं जान पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर डेटा मेरा कुछ सिक्योर हो गया, नेम और एज, यानी जब तक हम बताएंगे नहीं तब तक क्या वो जान पाएगा मेरा नाम और उम्र नहीं, तब तक वो डेटा क्या है, सुरक्षित है। और डेटा को अगर कोई उस डेटा को जानना चाहता है तो ये फंक्शन लगाना पड़ेगा, ठीक है, ये फंक्शन लगाना पड़ेगा। ये फंक्शन लगाएंगे तो क्या होगा, तभी जाकर के वो मुझको नाम और अपना उम्र बताएगा। ये है थोड़ा सा Data Hiding और Information Hiding का कंसेप्ट। और बाकी प्रोग्रामिंग वे में कैसे हो हम लोग इस चीज को समझेंगे, इसके लिए आपको जो क्लास एंड ऑब्जेक्ट चैप्टर पढ़ना पड़ेगा। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा Abstraction. Abstraction के बारे में कहा गया है कि abstraction refers to the act of representing essential features without including the background detail. ये डेफिनेशन को समझने से पहले चलिए हम लोग एक एग्जांपल देख लीजिए। एग्जांपल समझ लेंगे तो ये भी डेफिनेशन आपको समझ में आ जाएगा। जैसे फॉर ड्राइविंग, अगर आप ड्राइविंग सीख रहे हैं ना, कार का ड्राइविंग सीख रहे हैं मान लीजिए, तो only accelerator, clutch and brake control need to be learned. यानी आपको अगर ड्राइविंग सीखना है तो आपको क्या जानने की जरूरत है, आपको केवल ये जानने की जरूरत है कि हाँ एक्सीलेटर कहाँ है, कैसे एक्सीलेटर लिया जाता है, क्लच कहाँ है, कैसे क्लच का यूज करते हैं, ब्रेक कहाँ है, ब्रेक का किस प्रकार से हम लोग कंट्रोल करते हैं। बस इतना ही जानने की जरूरत है आपको कार को ड्राइव करने के लिए। रेदर देन आपको इस चीज को जानने की जरूरत नहीं है कि इंजन कैसे वर्क करता है या और भी दूसरे डिटेल, ठीक है, कि इंज-, इंजन कैसे काम करता है या और भी कोई दूसरा चीज, जैसे उसमें कोई म्यूजिक सिस्टम लगा हुआ है तो ये म्यूजिक सिस्टम कैसे काम करता है। क्या आपको जरूरत है इस चीज को जानने के लिए ड्राइविंग सीखने के दौरान? बिल्कुल नहीं। ड्राइविंग सीखने के लिए आपको केवल जो नेसेसरी चीज है, जो इसेंशियल चीज है, उसको जानना जरूरी है, जैसे कि एक्सीलेटर, क्लच और ब्रेक के बारे में। वही कह रहा है Abstraction का मतलब क्या होता है। Abstraction refers to the act of act of representing essential features without including the background detail. Abstraction का मतलब होता है जो जरूरी चीजें हैं, जो जरूरी फीचर है, उसको रिप्रेजेंट करना, बैकग्राउंड डिटेल जो है उस बैकग्राउंड डिटेल को शामिल नहीं करना। ठीक है, आप कार ड्राइव कर रहे हो, आपको कार ड्राइव करने से मतलब है, एक्सीलेटर, क्लच, ब्रेक, इससे मतलब है, इंजन कैसे काम कर रहा है, इंजन आपके जो है व्हीकल को, आपकी गाड़ी को किस तरीके से खींच के ले जा रहा है, उससे आपको कोई मतलब नहीं है, आपको बैकग्राउंड डिटेल से कोई मतलब नहीं है। तो ये जो फीचर है इसको Abstraction कहते हैं, और ये Object Oriented Prograaming का एक खास फीचर होता है Abstraction. Next topic inheritance. Inheritance को शुरू करने से पहले एक छोटा सा एग्जांपल, जैसे मान लीजिए कि हम लोग यहाँ पर ये कहें कि व्हीकल, ठीक है, व्हीकल मतलब कोई गाड़ी हिंदी में बोले तो। अब व्हीकल का दो कैटेगरी हो गया, एक हो गया हम लोग का यहाँ पर टू व्हीलर।
एक हो गया हमारा यहाँ पर फोर व्हीलर। ठीक है, व्हीकल में क्या-क्या चीजें होती हैं? व्हीकल अगर होगा तो उसमें इंजन होगा, ठीक है, इसमें इंजन होगा, इसमें आपका जो है टायर होगा, ठीक है, इंजन होगा, टायर होगा, है ना, इसमें सीट्स भी होंगे, ठीक है, ये सब चीजें होंगे। अब हम लोग बोले कि व्हीकल जो है, व्हीकल क्या है? व्हीकल एक क्लास है, ठीक है, और इससे दो क्लास और निकला, टू व्हीलर और फोर व्हीलर। तो हम लोग ये कह सकते हैं ना कि व्हीकल क्लास के अंदर जो चीजें वो चीजें इसमें भी पाई जाएँगी, इसमें भी इंजन होगा, इसमें भी टायर लगे होंगे, ठीक है, इसमें भी टायर लगे होंगे, इसमें भी सीट्स होंगे। और जो आपका फोर व्हीलर है इसमें, इसमें भी इंजन होगा, इसमें भी टायर होंगे, टी वाई आर ई टायर होंगे, और इसमें भी क्या होंगे, इसमें भी सीट्स होंगे। तो हमने ये जाना कि अगर कोई एक क्लास है और उससे कोई नया क्लास निकलता है तो जो नया क्लास है उसने पुराने क्लास का कुछ फीचर्स को एक्वायर कर लिया है, उसने पुराने क्लास के कुछ फीचर्स को ले लिया है। प्लस अब क्या होगा कि टू व्हीलर और फोर व्हीलर में कोई अंतर तो जरूर होगा, ठीक है। क्या अंतर हो सकता है? वो बॉडी को लेकर हो सकता है कि इसका बॉडी जो है वो डिफरेंट होता है और इसका बॉडी जो होता है वो थोड़ा सा डिफरेंट होता है, ये अंतर हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग क्या है कि एक पुराने क्लास से हमने दो क्लास बनाया है ना, पुराना क्लास व्हीकल था, नया क्लास है टू व्हीलर और फोर व्हीलर। पुराने क्लास ने मतलब नए क्लास ने, नए क्लास ने पुराने क्लास का कुछ फीचर्स को लिया, ठीक है, जैसे इंजन, टायर और सीट्स, है ना, और फोर व्हीलर नाम का जो नया क्लास है उसने भी पुराने क्लास से कुछ फीचर्स को लिया, प्लस, प्लस जो नया क्लास बना उसमें उसका अपना कोई फीचर होगा, ठीक है, जो नया क्लास बना उसमें प्लस अपना कुछ फीचर होगा। तो यहाँ पर ये जो पुराना क्लास और ये जो नया क्लास है, पुराने क्लास को कहते हैं हम लोग बेस क्लास, ठीक है, पुराने क्लास को क्या कहते हैं, बेस क्लास, और जो नया क्लास बनता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको कहते हैं हम लोग डेराइव्ड क्लास, ठीक है। तो ये जो पुराने क्लास और नए क्लास में जो आप संबंध देख रहे हो ना, ठीक है, इसको क्या कहते हैं, इसको हम लोग Inheritance कहते हैं। यानी Inheritance दो क्लास के बीच में वो संबंध है जिसमें एक क्लास से दूसरा क्लास निकलता है और जो नया क्लास है उस नए क्लास में पुराने क्लास का कुछ फीचर्स शामिल होता है, प्लस नए क्लास में उसका अपना भी कुछ फीचर्स होता है, ठीक है। तो ये Inheritance जो है वो आपको एक चैप्टर के रूप में आगे चल करके पढ़ना है, लेकिन इस चैप्टर में Inheritance का एक छोटा सा केवल डेफिनेशन दे करके छोड़ दिया गया है, इसलिए हम लोग यहाँ पर जस्ट केवल इसका डेफिनेशन जो है देखेंगे और डेफिनेशन आपको थोड़ा सा इजीली समझ में आए इसलिए हमने यहाँ पर ये आपको जो है पहले एक एग्जाम्पल दे करके बता दिया है।
Definition, the capability of a class to derive properties and characteristics from another class is called inheritance. ठीक है, वो क्षमता, ठीक है, capability of a class to derive ना, क्लास का वो क्षमता जो क्या करेगा, जो दूसरे क्लास से है ना, अनदर क्लास से उसका प्रॉपर्टीज और कैरेक्टरिस्टिक्स को डेराइव करेगा यानी लेगा। इस प्रॉपर्टीज, इस कैपेबिलिटी को हम लोग क्या बोलते हैं, इस कैपेबिलिटी को Inheritance बोलते हैं। एक क्लास जो किसी दूसरे क्लास का प्रॉपर्टीज और कैरेक्टरिस्टिक्स को लेगा और लेकर के एक नया क्लास खुद बना रहा है, इस कैपेबिलिटी को हम लोग Inheritance कहते हैं। आगे कहा गया है inheritance is one of the most important feature of object oriented programming. Inheritance जो होता है वो Object Oriented Prograaming का बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर होता है। आगे यहाँ पर क्या है, एक छोटा सा बात मैंने यहाँ पर जोड़ दिया है, व्हाट इज सब क्लास। ठीक है, तो कहता है कि the class that inherit properties from another class is called sub class और डेराइव क्लास। यानी आपके पास जो है एक ओल्ड क्लास है और इस ओल्ड क्लास का कुछ फीचर्स को लेकर के आपने जो है यहाँ पर एक न्यू क्लास बनाया। ठीक है, आपने जो है न्यू क्लास बनाया, तो इस ओल्ड क्लास को तो सिंपली आप क्लास कहेंगे, लेकिन ये जो नया क्लास बना इसको हम लोग क्या कहेंगे, इसको हम लोग कहेंगे दिस इज सब क्लास, ये हमारा सब क्लास है। ठीक है, वही उस ओल्ड क्लास को हम लोग बेस क्लास भी बोलते हैं और वो जो नया क्लास है उसको हम लोग डेराइव्ड क्लास भी बोलते हैं। तो ये छोटा सा डेफिनेशन था। बाकी इस Inheritance टॉपिक को समझने के लिए आप Inheritance नाम का चैप्टर पढ़ेंगे, वो चैप्टर काफी लंबा होगा, हो सकता है तीन चार क्लासेस का एक Inheritance नाम का चैप्टर हम लोग को देखने को मिले। Next topic, what is modularity. इसको बस एक डेफिनेशन भर ही आपको याद रखना है, ठीक है, क्योंकि आपके बुक में बस उतना ही दिया हुआ है। क्या कह रहा है, modularity is the property of a system that has been decomposed into a set of cohesive and loosely coupled modules. देखिए मॉडुलरिटी जो है उस प्रॉपर्टी को कहते हैं जिसमें क्या होगा कि आप जो है छोटे-छोटे मॉड्यूल्स को मिला करके एक कंप्लीट सिस्टम बनाएँगे। ठीक है, छोटे-छोटे मॉड्यूल्स को मिला करके आप एक कंप्लीट सिस्टम बनाएँगे, तो ये जो छोटा-छोटा मॉड्यूल से मिला करके सिस्टम बनाना, दैट इज कॉल्ड मॉड्यूलरिटी। ठीक है, ये मॉड्यूलरिटी हो गया। जैसे मान के चलिए कि आपके पास एक बाइक है, ठीक है, आपके पास क्या है, एक बाइक है। अब बाइक में तो बहुत सारा पार्ट्स लगा हुआ है, अब सारा पार्ट्स तो एक ही कंपनी नहीं बनाती है, हो सकता है कुछ पार्ट्स जो है वो विदेश से आता हो, फॉरेन से आता हो, कुछ पार्ट्स हमारे देश में बनता हो, मान लीजिए ऐसा। तो यहाँ पर क्या है कि जो अलग-अलग पार्ट्स है ना, इसको आप क्या कहेंगे, इसको आप कहेंगे मॉड्यूल्स।
ये अलग-अलग पार्ट्स को क्या कहेंगे? अलग-अलग पार्ट्स को कहेंगे मॉड्यूल्स। और ये जो अलग-अलग पार्ट्स, ये जो अलग-अलग मॉड्यूल्स है, जब इस मॉड्यूल्स को मिलाएँगे, इस पार्ट्स को मिलाएँगे तो आपका क्या बनेगा? तब आपका बाइक बनेगा, ठीक है। यही चीज है आपका मॉड्यूलरिटी, ठीक है। तो modularity is the property of a system that has been decompose. Decompose मतलब होता है बांटना, ठीक है। छोटे-छोटे मॉड्यूल्स में, छोटे-छोटे मॉड्यूल्स में बांट देते हैं और फिर बाद में इस मॉड्यूल्स को मिला करके हम एक कंप्लीट सिस्टम बनाते हैं। नाउ अगला हमारा टॉपिक है what is abstract class and concrete class, ठीक है। इसको समझने के लिए भी आपको थोड़ा सा जो है Inheritance वाला चीज को थोड़ा याद रखना पड़ेगा, जो अभी Inheritance थोड़ी देर पहले हम लोग पढ़े। देखिए Abstract Class के बारे में कहता है कि abstract class is the one, abstract class वो होता है विच डिफाइंस एन इंटरफेस, जो इंटरफेस को डिफाइन करता है। इंटरफेस अगर समझ में ना आ रहा हो तो आप फंक्शन समझ लीजिए, ठीक है, function which defines an interface but does not necessarily provide implementation for all its member function। लेकिन ये जरूरी नहीं है कि ये जो आपका फंक्शन है उसको क्या किया जाए, उसका इंप्लीमेंटेशन को भी जो है प्रोवाइड किया जाए। बस इंटरफेस डिफाइन कर दिया गया है, ठीक है, कि हाँ नाक से सांस लेते हैं, लेकिन नाक कैसे सांस लेने वाला प्रक्रिया करता है उस चीज को नहीं बताया गया। ऐसे समझना है आपको, ठीक है। An abstract class is meant to be used as the base class. Abstract class को कैसे इस्तेमाल किया जाता है? बेस क्लास की तरह इस्तेमाल किया जाता है। अभी Inheritance में पढ़े थे base class. From which other classes are derived, ठीक है, यानी Abstract Class बेस क्लास की तरह इस्तेमाल होता है, ठीक है। Abstract Class क्या होता है? बेस क्लास की तरह इस्तेमाल होता है, है ना। और इसी Abstract Class से दूसरा क्लास क्या होगा? डेराइव्ड होगा। The derived class is expected to provide implementation for the member function. जो डेराइव्ड क्लास होगा हो सकता है कि वो डिटेल बताए आपका मेंबर फंक्शन का, ठीक है। That are not implemented in the base class, जिसको हमने बेस क्लास के अंदर इंप्लीमेंट नहीं किया था। यानी कोई फंक्शन है जिसके बारे में कहें कि हाँ ये फंक्शन बेस क्लास के अंदर है, लेकिन फंक्शन क्या करेगा ये बेस क्लास के अंदर नहीं बताया गया, तो हम उस फंक्शन को डेराइव क्लास में जाकर के उसका डिटेलिंग बताने लगे, उसका इंप्लीमेंटेशन डिटेल बताने लगे, ठीक है। A derived class that implements all the missing functionality is called concrete class, ठीक है। एक वो डेराइव्ड क्लास जो कि मिसिंग फंक्शनलिटी को इंप्लीमेंट करके बता रहा है, ठीक है, या मिसिंग फंक्शनलिटी को का इंप्लीमेंटेशन बता रहा है, उस क्लास को हम लोग, उस डेराइव्ड क्लास को हम लोग Concrte class बोलते हैं। A concrete class derived from its abstract class. Concrete class कहाँ से निकलता है? ये Abstract Class से निकलता है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए शेप मतलब आकार एक Abstract Class है, ठीक।
तो ये जो सर्कल है ये क्या है, सर्कल भी तो शेप है ना, ट्रायंगल भी तो शेप है ना। तो यहाँ पर जो है शेप जो है वो Abstract Class कहलाएगा और सर्कल और जो ट्रायंगल है वो क्या कहलाएगा, वो हम लोगों का Concrte class, class कहलाएगा। ठीक है, तो circle triangle are called concrete class. यहाँ जो भी डिटेलिंग यहाँ पर बताया गया है ये अभी आपको हो सकता है समझ में ना आए, इसके लिए अगेन आपको यहाँ बताना चाहेंगे कि आपको दो चैप्टर का नॉलेज होना जरूरी है, क्लास एंड ऑब्जेक्ट का, और एक चैप्टर और है Inheritance का। Inheritance का। ये दो चैप्टर का नॉलेज होगा तो ही जाकर के आप इस डेफिनेशन को अच्छी तरीके से समझ पाएंगे। लेकिन चूंकि आपके बुक में भी जो है इसी चैप्टर में Abstract Class और Concrte class के बारे में बातचीत कर दिया था तो मैंने भी यहाँ पर बता दिया है, लेकिन मेरे ख्याल से इस चीज को या इस चैप्टर को बुक में भी बाद में रखना चाहिए था, पहले क्लास एंड ऑब्जेक्ट चैप्टर जो है वो पहले होना चाहिए था आपके बुक में, Inheritance पहले होना चाहिए था, उसके बाद ये जो चैप्टर है ना इस चैप्टर को थोड़ा बाद में होना चाहिए था, तब आपको इस चैप्टर का सारा जो है, अ, थ्योरी बहुत इजीली समझ में आता। ठीक है, खैर कोई बात नहीं, बाकी के चैप्टर तो आगे हम लोग पढ़ेंगे ही, है ना। तो सारे बाकी के चैप्टर जब पढ़ करके दोबारा से आएंगे इसको पढ़ने के लिए, तब ये तो सारा डेफिनेशन हम लोग को इजीली समझ में आ जाएगा। तो ये था हमारा chapter number 2 Object Oriented Prograaming, जो कि हमारा यहाँ पर खत्म होता है। हमारा जो अगला वीडियो लेक्चर रहेगा उसमें हम लोग नया चैप्टर शुरू करेंगे। चैप्टर का नाम होगा हम लोगों का फंक्शन ओवरलोडिंग। बहुत छोटा सा आपका जो है वो चैप्टर है, लेकिन इस चीज को ख्याल रखना है कि फंक्शन ओवरलोडिंग चैप्टर आपको तब समझ में आएगा अगर आपने chapter number 1 overview of C plus plus में फंक्शन चैप्टर को, फंक्शन टॉपिक को समझा होगा। अगर आप फंक्शन टॉपिक को समझते हैं कि फंक्शन क्या होता है, फंक्शन कैसे डिक्लेयर करते हैं, फंक्शन कैसे डिफाइन करते हैं, ठीक है, अगर आपको वो जानकारी है तो ही आपको जो है अगला चैप्टर फंक्शन ओवरलोडिंग समझ में आएगा। इसलिए जिनका फंक्शन क्लियर नहीं है वो पहले फंक्शन जा करके देख लें, प्लेलिस्ट में से जा करके, है ना, कि पहले फंक्शन समझ लिए, टाइप्स ऑफ फंक्शन समझ लिए, फंक्शन कैसे डिक्लेयर डिफाइन करते हैं वो समझ लिए, उसके बाद जो है फिर आपको अगला चैप्टर समझ में आएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए थैंक यू।